दोस्तों ये video काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है उन लोगों के लिए जो कि Commodity Market में भी काम करना चाहते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं करेंसी मार्केट के अंदर जैसे हम काम करते थे उसी तरीके से बाकी सेगमेंट भी होते हैं। और सेगमेंट के अंदर अगर मैं ईजी सेगमेंट की बात करूँ तो नंबर वन सेगमेंट मेरे लिए जो ईजी होगा वो रहेगा करेंसी डेरिवेटिव। सेकंड टाइप मेरे लिए रहेगा क्या, Commodity Market. थर्ड की मैं बात करूँ तो मैं एफ एन ओ सेगमेंट में काम करना प्रेफर करूंगा। फोर्थ की मैं बात करूँ तो मैं इक्विटी फ्यूचर में काम करना प्रेफर करूंगा। फिफ्थ की मैं बात करूँ तो मैं इक्विटी के अंदर काम करना चाहूंगा। सबसे अंत में ये बात ध्यान रखो, ये मेरा शेड्यूल होगा अगर मुझे बात की जाए कि आपको ये चीज़ों की तरह काम करना होगा। और इनसे सबसे ऊपर जो होगा, अगर मैं बात करूं वन से भी ऊपर की सबसे पहली प्रायोरिटी मेरी कौन सी होगी, वो होगी Forex मार्केट, जो कि दुबई से बेस्ड के की जा सकती है, दुबई बेस्ड काम करके किया जा सकता है। अभी हम बात करेंगे Commodity Market के बारे में। देखो Commodity Market के बारे में अगर आप समझना चाहते हो, सीखना चाहते हो, तो मैंने ना डिस्क्रिप्शन में नीचे एक फॉर्म भी दिया, आप उस फॉर्म को भी फिल कर सकते हो। दूसरी बात है, आप इन वीडियोज के थ्रू भी काफी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो जो कि आपको काफी मदद करेगी। जैसे यहाँ पे आपको बात करना चाहूंगा कि कौन कौन सी चीजें होती है। मैं यहाँ कमोडिटी में गया, अब यहाँ पे क्या है, ये मार्जिन कैलकुलेटर है कि कितना पैसा चाहिए होता है ट्रेड करने के लिए, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने देखा भाई कितने कितने पैसे यहाँ पे लगते हैं। तो आप यहाँ पे देखो कि आप किस तरीके से काम कर सकते हो, क्या क्या चीजें कर सकते हो, क्या क्या चीजें यहाँ पे करनी चाहिए और क्या नहीं करनी चाहिए। आप यहाँ पे देखो कि किसके अंदर मूवमेंट आप कैच कर पाते हो, आपको किस चीज़ की न्यूज़ ज़्यादा है। मान लीजिए काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं जो गोल्ड में काम करना पसंद करते हैं। अभी मैंने नोटिस किया कि गोल्ड के अंदर आप में से काफ़ी लोग ऐसे हैं जो सोच रहे हैं कि गोल्ड तो भाई छः लाख सात लाख रुपए का आता है, उसके अंदर हम कैसे काम कर पाएंगे। भाई आप गोल्ड मिनी में काम कर सकते हो, आप गोल्ड मिनी की जगह गोल्ड पीटल में काम कर सकते हो, आप बेसिकली काफ़ी सारी चीज़ों में काम कर सकते हो। बट मेन प्रॉब्लम पता है कहाँ पे आ जाती है, आपको उस चीज़ की इंफॉर्मेशन ही नहीं है। जैसे कि आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे भी हैं जो ब्रोकरेज को कहते रहते हैं ब्रोकरेज कितना लगेगा। तो मैं यहाँ कमोडिटी पे आया, आने के बाद मैंने देखा कि कौन कौन सी यहाँ पे सेगमेंट्स हैं, कौन कौन सी चीज़ों में मैं यहाँ पे काम कर सकता हूँ। तो सबसे ईजी तरीका जो है ना आइडेंटिफाई करने का कि मेरे लिए कौन सी चीज़ बेस्ट रहने वाली है, आप क्या कीजिए, इंटरनेशनल Forex मार्केट में जो जो चीज़ें ट्रेड की जाती है, जैसे कि एल्यूमिनियम हो गया, कॉपर हो गया, ठीक, गोल्ड हो गया। अब आप यहाँ पे देखो गोल्ड के अंदर उन्होंने क्या किया, अगर कोई इंसान गोल्ड में काम करना चाहता है तो बड़े वाले गोल्ड में कर सकता है अगर उसके पास फंड है। अगर वो उससे कम में करना चाहता है तो यहाँ कर सकता है, then वो गोल्ड मिनी में भी कर सकता है, वो गोल्ड पीटल में भी कर सकता है। तो गोल्ड के ही चार डेरिवेटिव बना दिए गए कि आप इन सब में काम कर सकते हो। अगर आप सबसे छोटे वाले में काम करते हो जिसको बोलते हैं गोल्ड पीटल, then उसकी बात अलग हो जाती है। आप गोल्ड मिनी में काम करना चाहते हो उसकी बात अलग हो जाती है। तो इस तरीके से आप अपने आप को आइडेंटिफाई कर सकते हो। सीधा गोल्ड के अंदर मतलब ये नहीं होता कि साढ़े छह लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट लगती है। आप बेसिकली इस चीज को समझिए कि ये चीजें क्यों की गई है, आपके लिए तो की गई है ना कि मार्केट में लोग काम करें, काम करते रहें। सोचो गोल्ड का एक बड़े वाला लॉट जो होता है वो साढ़े छह लाख का आता है और उसके अंदर मूवमेंट जो होंगी उन मूवमेंट के हिसाब से आप चेक करो। यहाँ पे देखो गोल्ड के अंदर देखें तो गोल्ड के अंदर अगर मूवमेंट आती है तो कितनी आती है, देखो यहाँ पे वन पॉइंट के चेंज पर हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट लॉस आपको दिखाई देगा। आप सोच के चलो कि अगर गोल्ड अभी चल रहा है बेसिकली सेवेंटी टू थाउजेंड और सेवेंटी टू थाउजेंड से वो हंड्रेड पॉइंट ऊपर आ जाता है तो आपको वहाँ पे लाइक जो प्रॉफिट दिखाई देगा, आप खुद हिसाब लगा सकते हो कि कितना बड़ा प्रॉफिट चेंज आ जाता है। प्लस अगर वो थाउजेंड पॉइंट चला जाता है तो आपको वन लाख रुपीज तक की मूवमेंट देखने के लिए मिल जाती है थाउजेंड पॉइंट्स के अंदर ही। तो आप इस चीज को खुद समझिए कि क्या यहाँ पे गेम हो सकता है, किस तरीके से।
सो आपको ये चीज़ समझनी है कि काम करने के अंदर हमारे पास में काफ़ी सारे ऐसे इंस्ट्रूमेंट हो जाते हैं जिनके अंदर हम काम कर सकते हैं। अब गोल्ड की बात आ गई। अब अगर मैं बात करूँ छोटे, लाइक छोटे गोल्ड की बात करूँ, गोल्ड मिनी की बात कर सकते हैं। गोल्ड मिनी पे आते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे कि वन पॉइंट की चेंज के ऊपर आपको टेन रुपी का मूवमेंट दिखाई देगा। ठीक इसी तरीके से अगर हम चलें और भी ज़्यादा लाइक आगे मूवमेंट करें, आगे देखते हैं, यहाँ पे हम देखते हैं कि गोल्ड पीटल की बात करें तो यहाँ पे क्या दिखाई देगा कि आपको हर एक मूवमेंट के ऊपर वन पॉइंट की मूवमेंट पे आपको वन पॉइंट का यहाँ पे प्रॉफिट दिखाई देगा। मतलब ये है कि अगर यहाँ पे काम कर रहे हैं तो यहाँ पे काम करने का अलग प्रोसेस रहने वाला है। ठीक, चलिए अब यहाँ पे मान लीजिए मैं गोल्ड मिनी में काम करता हूँ तो गोल्ड मिनी के अंदर बात आ जाती है, तो इसका मतलब क्या रहेगा, देखो गोल्ड मिनी में आते हैं, गोल्ड मिनी में यहाँ पर आते हैं, गोल्ड मिनी अगर मैं यहाँ पे एक लॉट में काम कर रहा हूँ और एक लॉट के अंदर मुझे हंड्रेड पॉइंट की मूवमेंट आती है तो मुझे थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट आता है। अब गोल्ड के अंदर हंड्रेड पॉइंट की मूवमेंट आना कोई बड़ी बात नहीं है, वहाँ पे तो थाउजेंड पॉइंट की मूवमेंट आ सकती है। तो अगर मैं यहाँ पे गोल्ड मिनी के अंदर थाउजेंड पॉइंट की मूवमेंट चेक कर लेता हूँ, पकड़ लेता हूँ, तो मुझे टेन थाउजेंड तक का प्रॉफिट वहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि हमारे लिए ईजी सेगमेंट काउंट हो जाता है कि छोटी छोटी चीज़ों के अंदर अगर हम ट्रेड कर रहे हैं, लाइक एवरेजिंग करने की स्ट्रैटेजी भी यूज़ करते हैं, तो भी यहाँ पे कोई खास प्रॉब्लम निकल के नहीं आने वाली है। उसके बाद बात करें नेक्स्ट स्टेप की, तो यहाँ पे आप देखोगे इनके ऑप्शंस भी यहाँ पे अवेलेबल रहते हैं। कैसे, लाइक क्रूड ऑयल के, कॉपर के, गोल्ड मिनी के, लाइक गोल्ड के, नेचुरल गैस मिनी के, नेचुरल गैस के, निकल के, सिल्वर के, सिल्वर मिनी के और जिंक के। आप यहाँ पे नोटिस करोगे कि आप अगर किसी भी सेगमेंट को देखते हो, जैसे गोल्ड हो गया, तो यहाँ पर मैक्सिमम टाइम क्या रहता है, गोल्ड का प्राइस ऊपर की तरफ मूवमेंट करता रहता है। तो आप यहाँ पे जो कर सकते हो, ऑप्शन सेलिंग के अंदर गेम प्ले कर सकते हो। नेचुरल गैस की बात करें, नेचुरल गैस का भी डिमांड एंड सप्लाई के ऊपर गेम चलता रहता है। Natural gas maximum time sideways पड़ी रहती है, तो उस कंडीशन में भी आप यहाँ पे साइडवेज मार्केट के अंदर काफ़ी अच्छे तरीके से भी प्रॉफिट कमा सकते हो। इसी तरीके से निकल की बात करें, सिल्वर की बात करें, तो इनकी कुछ इंटरनेशनल न्यूज़ होती है जिनको आपको फॉलो करना होता है। जैसे कि हम लोग करेंसी की कुछ चीज़ों को फॉलो करते थे, उसी तरीके से अगर हम सिल्वर की बात करें, निकल की बात करें, तो पूरा ना पूरा एक इंडस्ट्री है, एक पूरी इंडस्ट्री है जो कि इंपैक्ट डालती है कि किस किस चीज़ से काम हुआ। एंड यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट बात पता है क्या होती है, अगर आप किसी भी एक चीज़ को पकड़ लेते हो, जैसे मैं यहाँ पे बात करूँ नेचुरल गैस की या फिर मैं बात करूँ गोल्ड की, क्योंकि गोल्ड भी मुझे एक स्टेबल लगता है, लाइक नॉर्मली हम इन्वेस्टमेंट करते हैं। देखो गोल्ड का जो थ्योरी है ना, उस थ्योरी को मैं आपको एक छोटा सा समझा देता हूँ। अगर मान लीजिए आप काम कर रहे हो, देखो ध्यान से समझना, ये बहुत ही ईजी है, ईजी प्रोसेस है। गोल्ड के बारे में मान के चला जाता है कि गोल्ड जो है उसका प्राइस आने वाले टाइम में अप जाने के हाई चांस रहते हैं। नॉर्मली सेवन टू नाइन परसेंट का जो ग्रोथ रेट होता है गोल्ड के अंदर पर ईयर देखने के लिए मिलता है, यही तो होता है। आपको मैं एग्जांपल देता हूं, अब देखो असली गेम कहाँ पे होता है। मान लीजिए मैं एक ज्वेलर हूं, ठीक है, मैंने क्या किया, मैंने वन के जी गोल्ड खरीदा, ठीक। अब मैं इस गोल्ड के साथ क्या कर रहा हूँ, धीमे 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 प्रोडक्ट बना रहा हूँ और बेच रहा हूँ। एक बात सोचो, जो ये ज्वेलरी वाला इंसान है, इसने बाय किया गोल्ड, इसने तो फिजिकल फॉर्म में गोल्ड लेके रख लिया ना। अब क्या हो सकता है, जो मार्केट में प्राइस चल रहा है गोल्ड का, वो नीचे भी आता है, ऊपर भी जाता है, नीचे भी आता है, ऊपर भी जाता है, यही तो होता है। बट इस इंसान ने जो एंट्री की है, इसने तो केवल बाय पे काम किया। अब कल को अगर गोल्ड का प्राइस गिर गया लाइक तब भी इसको नुकसान हो सकता है। गोल्ड का प्राइस अगर साइडवेज रहा तब भी इसको कोई खास प्रॉफिट नहीं होगा, क्योंकि प्रॉफिट तो मार्केट का जो प्राइस है उसी हिसाब से तो ये अपने क्लाइंट्स को लाइक उस गोल्ड से सामान बना बना के देंगे ना। हाँ, मेकिंग चार्ज लेंगे वो बात अलग है, इट्स गुड, अच्छी बात है, बट ध्यान देने की बात है, अगर हम भी चाहें तो क्या इसके अंदर काम कर सकता है? जी कर सकते हैं। आप अगर गोल्ड में वन के जी में नहीं करना चाहते, आप सौ ग्राम में कीजिए, आप दस ग्राम में कीजिए, आपको रोक कौन रहा है? तो यही लॉजिक यहाँ पे इंप्लीमेंट होता है। गोल्ड को ऊपर की तरफ मूवमेंट आने की और साइडवेज होने की काफी हाई प्रोबेबिलिटी रहती है, क्योंकि गोल्ड दिखाता है कि कितना हमारे देश के पास पैसा है, पावर कितनी है, कितना उनके पास रिजर्व रखा है गोल्ड के रूप में। तो हाई चांस क्या रहते हैं, ऊपर की तरफ जाए। सेकंड हाई चांस क्या रहते हैं, पूरे साल साइडवेज भी पड़ा रहे। थर्ड लो चांस रहते हैं, जो कि बहुत ही लो चांस है, ऐसा होना बहुत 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 मुश्किल रहता है कि गोल्ड पूरे साल के अंदर डाउन साइड पे मूवमेंट दे। अब यहाँ पे अगर प्रॉब्लम निकल के आती भी है तो आम आदमी के लिए प्रॉब्लम क्या हो सकती है कि उसने बाय करके रखा हुआ है, भाई साइडवेज पड़ा हुआ है उसका स्टॉक, उसका जो गोल्ड है प्लस वो नीचे गिर गया। बट जो व्यापारी है ना, उसका माइंडसेट हमेशा रेडी रहता है कि गोल्ड हमेशा ऊपर की तरफ ही जाएगा और इसी बेसिस पे वो काम करता है, ठीक। बट अगर मैं यहाँ पे बोलूँ आपको शेयर मार्केट में, तो शेयर मार्केट में आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे उसके ऑप्शंस में भी काम कर सकते हो, ऑप्शन सेलिंग कर सकते हो। ऑप्शंस में काम करने का फायदा फिर से मैं बताया आपको, सिक्सटी सिक्स परसेंट चांस होता है कि आप जीतोगे। उल्टा जो व्यापारी है उसके चांस कितना है, केवल 33% है कि उसका गोल्ड उसने खरीदा है और वो ऊपर की तरफ जाएगा। सोचो पूरे टाइम साइडवेज पड़ा रहा तब 33% उसके अगेंस्ट, अगर वो नीचे की तरफ गिर गया तब तो बेचारा फिर तो उसको वैसे ही नुकसान हो गया। तो एक्चुअल में हम लोग जो ज्वेलरी होती है, जो ज्वेलरी लाइक बनाते हैं, उनसे ज्यादा प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी हम लोग शेयर मार्केट से निकाल सकते हैं। तो ये भी कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में आना चाहिए कि यहाँ पर भी पैसा बनाया जा सकता है। सेम अगर हम बात करें नेचुरल गैस की बात करें, गोल्ड की बात करें, सिल्वर की बात करें, लाइक बहुत सारे ऐसे मेटल्स हैं जिनके अंदर काम किया जा सकता है बहुत ईजी वे के अंदर। और आप यहाँ पे ऑप्शन में जो काम कर सकते हो वो इनके अंदर ही कर सकते हो। बट ये भी बहुत है भाई, इसके अलावा आप क्या करना चाहते हो, पैसा कमाना है, धीमे धीमे कमाना है, एकदम गधे पे सवार होकर अगर करना चाहते हो तो कोई बड़े वाले लोट में जाना। मैं अगर बात करूं सबसे पहले आप अगर काम कर रहे हो ना, सबसे पहले गोल्ड सॉरी नेचुरल गैस मिनी में करो। मिनी की बात करूं तो मिनी बहुत ईजी रहता है। देखो मिनी की बात करूं, यहाँ पे देखो लाइक जो नया इंसान है ना, उस इंसान को यहाँ पे आना चाहिए। सबसे पहले यहाँ आओ, यहाँ पे आने के बाद आप देखो तीन पॉइंट की मूवमेंट पे आपको बेसिकली कितने का फायदा हो रहा है। यहाँ पे वन पॉइंट की मूवमेंट पे टू फिफ्टी रुपीज का प्रॉफिट होता है अगर वन पॉइंट की मूवमेंट आती है तो। आप खुद हिसाब लगा सकते हो। अगर हम बात कर रहे हैं वन नाइन्टी फाइव प्राइस चल रहा है और मैंने क्या किया, मैंने ये बोला कि हर पांच पॉइंट पे ना एवरेजिंग करूंगा, मतलब ये बच्चों वाली बात है, हर पांच पांच पॉइंट पे एवरेजिंग करूंगा। तो भाई पहली एंट्री मैंने यहाँ पे की, या मैं हर तीन पॉइंट या चार पॉइंट का प्रॉफिट लेके निकल जाऊंगा। सिंपल फंडामेंटल, पहली एंट्री यहाँ पे हुई, दूसरी एंट्री यहाँ पे हुई, तीसरी एंट्री, चौथी एंट्री और पांचवी एंट्री। अब आप देखो अगर आप पांच लॉट में काम करते हो तो पांच लॉट में काम करने का मतलब हो जाएगा कि वन पॉइंट की मूवमेंट आने पर आपको बारह सौ पचास रुपए का प्रॉफिट देखने के लिए मिलना चाहिए। ठीक, अब आपका एवरेज होते होते यहाँ तक प्राइस आ गया और यहाँ से जब वो ऊपर की तरफ जाएगा, जब इसका ट्रेंड अप है उस कंडीशन में, या फिर वो साइडवेज भी हुआ और दो चार पॉइंट भी आपको मिल गए, तो आपको एक बड़ा प्रॉफिट देखने के लिए मिल सकता है। तो ये तरीका यूज करके भी आप काम कर सकते हो। किसके अंदर? नेचुरल गैस मिनी के अंदर। कोई ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीजें करने की जरूरत नहीं है। लिमिट ऑर्डर लगाओ, लिमिट ऑर्डर लगा के बैठ जाओ और बैठ के देखो क्या गेम चल रहा है मार्केट में। जो इंसान मार्केट में डेली डेली गधे पे सवार होकर ट्रेड करता है ना कि पता नहीं मैं दस ट्रेड कर दूंगा, बीस ट्रेड कर दूंगा, वो कभी भी यहाँ से पैसा कमा ही नहीं पाएगा। सिंपल फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है। आप अपने नेचुरल गैस के लेवल्स देखो, भाई मेरा पहला लेवल ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है। मालिक मैंने पहली एंट्री करी, या तो मैं यहाँ से पाँच सौ रुपये लेके निकलूंगा आज, वरना ये नीचे गिर गया कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल ले लेंगे। दूसरी एंट्री मैंने यहाँ पे की, तीसरी एंट्री मैंने यहाँ पे की। इस तरीके से भी आप गेम खेल सकते हो एवरेजिंग करके, क्योंकि नेचुरल गैस मिनी है यार, आप खुद सोच सकते हो। अगर आप यहाँ पे काम कर रहे हो लाइक पांच लॉट में, तब जाके आपका बड़े वाला एक लॉट बनता है। आप यहाँ पे काम कर रहे हो लाइक मान लीजिए दस लॉट में, तब जाके दो लॉट के अंदर आप काम कर पाते हो बड़े वाले में। सिंपल सी बात आ जाती है। सो आप हिसाब लगा सकते हो किस तरीके से काम करना चाहिए। यहाँ पे बहुत ही सिंपल वे में काम किया जा सकता है। और ये वाली जो लिंक मैं दे रहा हूँ ना ब्रोकरेज की प्लस मार्जिन कैलकुलेटर की, प्लीज नीचे जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इसको अच्छे से चेक करो। जब तक आप खुद से चेक नहीं करोगे ना, आपको यकीन नहीं होगा कि सच में इतना कम में काम हो जाता है, इतना कम टैक्सेस एंड चार्जेस लगते हैं। तो खुद ब खुद पहले एक बार बुद्धि लगाओ, आप खुद ब खुद कहोगे कि मैं तो इसमें ही काम करने के लिए रेडी हूँ जब तक कि हमारा यूएसडीएनआर या फोरेक्स इंटरनेशनल मार्केट चल नहीं जाती। जहां तक कि न्यूज़ की बात करूं तो भाई मैंने यहाँ पे, मेरे पास काफी सारे ऐसे क्लाइंट हैं। एक क्लाइंट है जो कोटेक सिक्योरिटी में वर्क करते हैं, ठीक है, एक है जो Alice Blue में काम करते हैं, लाइक Alice Blue में पार्टनर भी हूं, तो मैंने खुद वहां से बात की तो मुझे पता लगा कि अभी मई खत्म होने पर इकतीस मई तक के तो प्रपोजल मांगा गया है। काफी लोग कह रहे हैं कि इसके बाद में ना बहुत ज्यादा समय लग जाएगा, छह महीने या एक साल। एक बात बताओ, अगर इनको एक साल लगाना होगा कि छह महीने या एक साल लगाना है, यहां से यहां तक कितना बड़ा टाइम लगाना है, तो ये भी जानते हैं कि जो जेन्युइन वे में काम कर रहे थे ना यूएसडीएनआर के अंदर, वो लोग इतना लंबे समय नहीं रुकेंगे। वो लोग क्या करेंगे, वो इंटरनेशनल फोरेक्स मार्केट जो होती है इनलीगल वाली, उसके अंदर शिफ्ट हो जाएंगे, उनको भी पता है। तो ये इकतीस तारीख को जब न्यूज आई थी, बेसिकली इकतीस तारीख को यहाँ प्रपोजल का आखिरी दिन है, उसके डलने के कम से कम पंद्रह दिन के अंदर अंदर प्रपोजल जो भी है ना उनका, जिन्होंने प्रपोजल दिया है, आरबीआई ने अपनी सारी कंडीशन बता चुकी है। अब क्या है, ब्रोकर उनको मान के बस कहेगा कि हाँ हम तैयार हैं काम करने के लिए, जैसे ही लाइसेंस अप्रूव होगा काम करना चालू हो जाएगा। तो वेट एंड वॉच वाली कंडीशन रखो, जो भी चीजें हो रही हैं पॉजिटिव ही हो रही हैं और जो भी होगा अच्छा ही होगा। तो I think यहाँ तक की बात क्लियर हो गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।